हेलो दोस्तों, welcome welcome to InfoTech HUB. InfoTech HUB channel में आपका स्वागत है। कि आप महा डीबीटी वेबसाइट के ऊपर में अपना फॉर्म भरना चाहते हैं, महा DBT Maha I T dot G O V dot in के ऊपर में, यानी इस वेबसाइट के ऊपर में आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो कुछ अपडेट्स जान लें कि कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं और आपको रिन्यूअल कैसे करना है, न्यू फॉर्म किस तरीके से भरना है। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कुछ डॉक्यूमेंट्स की इंफॉर्मेशन, रिन्यूअल वगैरह की इन्फॉर्मेशन और कुछ चीज़ें जो ऐड हुई है इस वेबसाइट के अंदर में, वो चीज़ें यहाँ पे हम बात करेंगे। उसके अलावा जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि पूरा फॉर्म किस तरीके से फिलअप किया जाता है, जिसमें रिन्यूअल हो या फिर आप फ्रेश एडमिशन कर रहे हो। सबसे पहले जाते हैं इस वेबसाइट के ऊपर में, आपको जाना है इस वेबसाइट पे और यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे नया रजिस्ट्रेशन करना है। और अगर आपका पुराना लॉगिन है, यानी पुराना पिछले साल आपने भरा था, आप फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में गए हैं तो यहाँ से हमें लॉगिन कर कर उसी आईडी से आपका रजिस्ट्रेशन करना है, उसके अंदर में कुछ चेंजेस करने हैं। उसके अलावा अगर आप डिप्लोमा में scholarship उठा चुके हैं और आप डायरेक्ट सेकंड ईयर के अंदर में एडमिशन लेना चाहते हैं तो भी आपको जो है पुराने लॉगिन से ही उसके अंदर में कुछ चेंजेस करने होंगे। जैसा कि यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं। अगर आप नया फॉर्म भरते हैं तो नया फॉर्म भरने के लिए ऑनलाइन अर्ज करना होगा आपको। आ, उसके बाद में आपके पास में कैप अलॉटमेंट लेटर या फिर बोनाफाइड सर्टिफिकेट का होना ज़रूरी है, टीसी का होना आपके पास में ज़रूरी है, मार्कशीट जो भी है आपकी टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास वगैरह की सारी मार्कशीट्स होनी चाहिए। उसके बाद में अगर आप अलॉट अलॉटेड किए गए हैं, यानी अलॉटमेंट लेटर आपके पास में कैप के थ्रू आपका नंबर लगा है तो कैप अलॉटमेंट लेटर आपके पास में होना चाहिए, जो प्रोफेशनल कॉलेजेस के लिए है। अगर आप जो है नॉन प्रोफेशनल कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं तो वहाँ पे आपको अलॉटमेंट लेटर की ज़रूरत नहीं है। आप अगर कास्ट में आते हैं तो कास्ट वैलिडिटी ज़रूरी है, कास्ट सर्टिफिकेट आपके लिए ज़रूरी है, इनकम प्रूफ आपके लिए ज़रूरी है, नॉन क्रीमी लेयर ज़रूरी है। अगर आपके पास में आपने अगर एक साल गैप दिया है या फिर जो भी आपकी गैप है वो गैप सर्टिफिकेट आपको बनाना होता है तहसील ऑफिस से। डोमिसाइल मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, डोमिसाइल भी आपके पास में होना ज़रूरी है। और उसके बाद में एक डिक्लेरेशन, प्रतिज्ञा पत्र जिसे बोला जाता है, वो उसका होना भी आपके लिए ज़रूरी है। उसके बाद में जो है राशन कार्ड आपको लगाना होता है अगर आप कास्ट में हैं तो। बैंक की डिटेल और मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको लगता है। लेकिन अगर आप रिन्यूअल एडमिशन कर रहे हैं, यानी आपने पहले डिप्लोमा किया था, अब आप डिग्री करना चाहते हैं, तो आपके लिए 2018-19 में आपने फॉर्म भरा था जिसमें आपको scholarship मिल चुकी है। अब जो है वो scholarship को आपको यहाँ पे उसी लॉगिन से अब लॉगिन करना है और उसको एडिट बटन के थ्रू उसके अंदर में चेंजेस करने होते हैं। एडिट बटन का जो ऑप्शन है वो किस तरीके से, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन है उन लोगों के लिए जो महा डीबीटी वेबसाइट के कुछ खास जानकारी जानना चाहते हैं। यहाँ पे आपका परसेंटेज वगैरह की डिटेल वहाँ पे डालनी है, जो प्रीवियस ईयर का परसेंटेज है, या आप डिप्लोमा से डिग्री में आए हैं तो आपको डिग्री डिप्लोमा का जो कोर्स है उसे जो है पास कोर्स के अंदर में ऐड करना है और जो चीज़ें उसके अंदर प्रीवियस कोर्स की है उसे निकाल देना है। उसके बाद में अपलोड मार्कशीट करनी है आपको, सेकंड ईयर का डिटेल फर्स्ट ईयर को जो है कंप्लीट करना है, कंप्लीट ऑप्शन सिलेक्ट करना है और सेकंड ईयर को परसीविंग करना है अगर आप फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में गए हैं तो। उसके बाद में एडमिशन का जो बोनाफाइड है आपका फर्स्ट इस ईयर का यानी करंट ईयर का वो आपको डालना है, फीस पेड की है वो आपको डालनी है, फीस की रिसिप्ट जिसे हम बोलते हैं वो सारी चीज़ें ऐड करनी है। अब हम बात करते हैं कि वो डाटा किस तरीके से, जैसा कि हम देखते हैं कि लॉगिन करने के बाद में आपको जो पेज आता है जहाँ पे करंट कोर्स की डिटेल होती है, वहाँ पे 2018 लिखा हुआ है, तो 2018 यहाँ पे दिया गया परसीविंग, यानी आपने जो है कोर्स में अभी एडमिशन लिया था लेकिन अब आपका कोर्स कंप्लीट हो चुका है, तो इसे आप एडिट बटन पर जाकर या इसे डिलीट कर कर फिर से फॉर्म फिलअप करें, जिसके अंदर में आपको जो है फर्स्ट ईयर का जो है कंप्लीट ऑप्शन यहाँ पे लिखना होगा, यानी ऑप्शन जो सिलेक्ट करना है आपको यहाँ पे जो परसीविंग और कंप्लीट का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर कर उसे क्लिक कर कर कंप्लीट बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद में जो है सेकंड ईयर की डिटेल ऐड करनी है और उसके अंदर बोनाफाइड वगैरह लगा देना है। उसके अलावा अगर आप जो है फर्स्ट ईयर में कंप्लीट कर चुके हैं तो उसकी डिटेल हम वहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके अलावा उसके अंदर में कुछ टैब्स नए आए हैं, जैसा कि अगर आप सैलरीड है तो सैलरीड का ऑप्शन वहाँ पे आपको डालना होता है। उसके बाद में जैसा कि यहाँ पे दिया गया है ऑप्शंस, ये ऑप्शंस को आपको प्रॉपरली पढ़ना है ताकि आप उसके अंदर कोई गलती ना करें। उसके बाद में यहाँ पे आपको बैंक की डिटेल ऐड करना ज़रूरी है। अब जो आप अगर फर्स्ट ईयर में है और फर्स्ट ईयर में तो बैंक की डिटेल ऐड करेंगे ही, लेकिन अगर आप रिन्यूअल कर रहे हैं तो रिन्यूअल के अंदर में आपको जो है बैंक की डिटेल, बैंक का आईएफएससी कोड वहाँ पे डालना ज़रूरी है। उसके बगैर जो है आप फॉर्म को फिलअप ना करें। ये इंस्ट्रक्शन आप याद रखें। ये पीडीएफ की लिंक जो है मैं जो है डिस्क्रिप्शन में डालूंगा या फिर आप जो है मुझसे कांटेक्ट कर कर ये पीडीएफ ले सकते हैं। इस तरीके से आपको जो है फॉर्म फिलअप करना है, उसकी सारी डिटेल ऐड करनी है। तो ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है महा डीबीटी पोर्टल के ऊपर में जो आपको चेंजेस करने हैं, जैसा कि इस पीडीएफ में दिया गया है कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन को चेंज करना है, आपका अपडेट्स करना है, आधार अपडेट की डिटेल ऐड करनी है, एडिट बटन पर जाकर परसेंटेज ऐड करना है, ड्रॉप डाउन मेनू में जाकर जो है रिजल्ट ऐड करना है, अपलोड रिजल्ट करना है, सेकंड ईयर की डिटेल ऐड करनी है, और जो है एडमिशन की डेट आपको नए साल की डालनी है, पेड रिसिप्ट वगैरह वहाँ पे डाल देनी है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको लगाना है। Current delete all detail for the current courses, ये जो ऑप्शन दिया गया है ये ऑप्शन आपको याद रखना है कि जो आपने प्रीवियस ईयर में डिटेल डाली थी उसे आपको डिलीट करना है और एक नया न्यू डिटेल ऐड कर देनी है। इस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है। यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है कि विद्यार्थी लॉगिन अर्ज अनुसार अगर आप ए के विद्यार्थी हैं तो वहाँ पे ए ही आपको ऐड करना है, पास नहीं लिखे। पास अगर आप लिखते हैं तो आप रिजेक्ट हो सकते हैं क्योंकि आपको स्कैन कॉपी लगानी है। फर्स्ट ईयर में एडिटिंग आप बीए कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं या फिर जनरल कोर्स कर रहे हैं या टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं तो इस चीज़ को याद रखें, जो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे थी एक बेसिक इन्फॉर्मेशन। आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दे और वीडियो में कुछ कमी लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बता दें। इस तरीके की टेक्नोलॉजी की और ऑनलाइन फॉर्म की इन्फॉर्मेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दे। और अगर आप पुराने सब्सक्राइबर है तो लाइक बटन तो बनता है, क्योंकि मैं चाहता हूँ इस वीडियो को कम से कम टेन थाउजेंड लाइक मिल जाए। Thank you once again, thank you.